तो दोस्तों, क्या आप लोग तैयार हैं Akshay Kumar को एक बार फिर से एक्शन अवतार में देखने के लिए? जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका top open facts में। दोस्तों, आपको बताते चले कि Akshay Kumar यानी कि खिलाड़ी भैया एक बार फिर से अपने एक्शन अवतार में देखने को मिलने वाले हैं। दोस्तों, खबरों की माने तो Akshay Kumar जो हैं वो जल्द ही आपको dhoom 4 में देखने को मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों जिस हिसाब से अपडेट सामने आ रही हैं उसमें ये कंफर्म माना जा रहा है कि Akshay Kumar जो हैं वो आपको dhoom 4 में दिखेंगे। दोस्तों, सबसे खास बात यह है कि जिस तरीके से yash Raj फिल्म्स डायरेक्ट करता है फिल्में एक्शन वाली, वो काफ़ी बेहतरीन होती हैं। वहीं दोस्तों, Akshay Kumar अगर फिल्म में आ जाते हैं तो एक बड़ा धमाका देखने को मिलेगा, क्योंकि Akshay Kumar का जो पूरा चढ़ाव है यानी कि उनकी जो फ़ैन फॉलोइंग है वो अचानक से इस लॉकडाउन में बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। क्योंकि दोस्तों जिस हिसाब से Akshay Kumar लोगों की मदद कर रहे हैं, पुलिस वालों की मदद कर रहे हैं, दान दे रहे हैं, ऐसे में और भी ज़्यादा फ़ैन बेस तगड़ा हो चुका है Akshay Kumar का। दोस्तों, अगर बात करें dhoom 4 की तो आपको बताते चलें कि खबरें ये सामने हैं कि Akshay Kumar ने yash Raj फिल्म्स के साथ टोटल 3 फिल्में साइन की हैं और उनमें से एक फिल्म dhoom 4 हो सकती है। अब दोस्तों, ऐसे में Akshay Kumar का जो अनाउंसमेंट है ऑफिशियल dhoom 4 में रहने का वो हो चुका होता, लेकिन लॉकडाउन और कोरोना के चलते जो ऑफिशियल अनाउंसमेंट है वो रहते रहते मतलब कि होते होते रह गया। तो दोस्तों, जल्द ही आपको ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी देखने को मिलेगी, क्योंकि अगर खिलाड़ी भैया एक बार भी धूम में नज़र आ गए तो भैया जो फिल्म है वो इतना बड़ा रिकॉर्ड कायम कर देगी, इतनी बड़ी सुपर डुपर हिट साबित हो जाएगी कि वो तो भैया अब बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड ही बताएगा। दोस्तों, काफ़ी लोग एक्साइटेड हैं Akshay Kumar को इस फिल्म में देखने के लिए dhoom 4 में, तो उनका भी जो वो लोग सोच रहे हैं वो भी पूरा हो जाएगा, इच्छा भी पूरा हो जाएगा। तो आप लोग कितना ज़्यादा एक्साइटेड हैं dhoom 4 को लेके, नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय लिख के ज़रूर बताइएगा। वहीं सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों top open facts, ताकि आपको बॉलीवुड की हर खबर मिले सबसे पहले। धन्यवाद।